Hello friends, welcome to our channel crypto with Vishal. तो आज के दिन में हो गए दो वीडियो। एक टॉपिक था टीडीएस के बारे में, जिसमें मॉर्निंग के वीडियो में मैं ऐड करना भूल गया। तो मैंने पहले सोचा था कि यार Telegram पे एक पोस्ट डाल दूंगा इसके लिए, पर उसके बाद एक और अपडेट आया RBI से रिलेटेड, तो मुझे लगा चलो दोनों को एक कवर कर लेते हैं। तो गाइज मार्केट का बारे में अगर हम लोग देखें तो थोड़े से हाल ख़राब ही हैं, और वो मॉर्निंग के वीडियो में भी जब बात करी थी तो एक्सपेक्टेड था। अभी शाम होते होते और भी काफ़ी नेगेटिव चीज़ें हैं जो आने वाली हैं, देखेंगे। तो जैसा कि मैंने बोला था यार, मेरे अकॉर्डिंग 17,600 का जो लेवल है वो एक सपोर्ट है, उसके अलावा जो है वो फ़िलहाल कुछ ऐसे सपोर्ट नहीं है। बोलने को अगर आप देखें तो यहाँ पे भी एक हमें तकरीबन तकरीबन 18,000 पे भी दिख रहा है, पर मैं 17,600 का जो लेवल है उसको सपोर्ट के लिए फ़िलहाल यहाँ पे जो है मान रहा हूँ। ओवरऑल अगर मैं बाकी भी चीज़ों की बात करता हूँ तो सारी चीज़ें ख़राब ही दिख रही हैं। मार्केट कैप नीचे की तरफ जा रही है, वॉल्यूम ज़रूर बढ़ा है क्योंकि बीटीसी का जो प्राइस है वो नीचे यहाँ पे गिरा है। अब इस बीच में एक और चीज़ आई, मेन जो है यहाँ पे टीडीएस का और RBI का, उस पर भी अगले एक मिनट में आते हैं। फटाफट जो छोटी चीज़ें हैं वो कवर, कवर कर लें। तो bitcoin का जो होल्डिंग है, मतलब जो बड़े लेवल पे अगर मैं बोलूँ तो वो भी जो है काफ़ी ज़्यादा जो है गिर गई है अपने यहाँ पे ऑल टाइम हाई से। ये सारी की सारी जो रीज़न है यहाँ पे। तो पहली तो गाइस जो मॉर्निंग का टॉपिक था टीडीएस का, वो ऐड करना था। कल से टीडीएस स्टार्ट होगा। दो चीज़ें यहाँ पे है, कुछ हो सकता है इंडियन एक्सचेंजेस में स्पेसिफिकली आपको डाउन टाइम देखने को मिल जाए, हो सकता है आज से या कल से कुछ टाइम के लिए हो सकता है वो ऐप और वेबसाइट को बंद करें, मेंटेनेंस मोड में डाल दें, क्योंकि टीडीएस की फंक्शनैलिटी अगर उनको ऐड करनी है ऐप में स्पेसिफिकली ये चीज़ हो सकता है। तो अगर अब अगले आज और कल आपको ये सब देखने को मिले तो प्लीज़ ज़्यादा पैनिक में मत आइएगा, क्योंकि टीडीएस के इस अपडेट से सारे जो इंडियन एक्सचेंज है उन पर फ़र्क पड़ेगा ही पड़ेगा। सारी चीज़ें हैं वो भी अपने एंड से देख रहे होंगे कैसे हम लोग टीडीएस को जो है फाइनली इंप्लीमेंट करेंगे और यहाँ पे सॉर्टेड करेंगे। दूसरी चीज़ जो इंपॉर्टेंट है फ़िलहाल अभी के लिए, वो यहाँ पे आई है financial stability report, financial stability report, और उसमें cryptocurrency, ऑब्वियस ही बात है जब फाइनेंस की बात होगी तो crypto के बारे में बात होगी होगी। तो फिर से RBI का जो स्टेटमेंट है वो यहाँ पे आया है। एक्चुअली 158 पेज का टोटल डॉक्यूमेंट है, ये तो हम पढ़ नहीं सकते, पर जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वहाँ से खैर मैं जो टॉपिक है हमारा वो यहाँ पे स्टार्ट करता हूँ। तो सबसे पहली चीज़ यहाँ पे जो बोली गई है वो मैं आपको एक एक करके बताता हूँ, जो हमारे समझने के लिए यहाँ पे एक तो ये है कि cryptocurrency जो ट्रेडिंग है वो 528 एक्सचेंजेस में फ़िलहाल होती है और 908 बिलियन का यहाँ पे दिखाया गया है कुछ इसका ट्रांजैक्शन है, जहाँ पे और सारी चीज़ें भी हैं वो खैर हमारे काम की नहीं है। और एक और चीज़ है यहाँ पे जो बोली गई है वो खैर हम लोग जानते भी हैं कि cryptocurrency जो है वो कोई भी करेंसी नहीं है, इसको किसी ने इशू जो है यहाँ पे नहीं करा है, तो इसलिए फाइनेंशियल एसेट जो है आप इसको नहीं बना सकते, ऐसा RBI का बोलना है, बिल्कुल ठीक है यहाँ पे। अब यहाँ से जो कहानी है, जो RBI का हमेशा के लिए स्टेटमेंट रहा है वो यहाँ पे फिर से आया है कि at the same time cryptocurrency pose risk market में लेके आती है। और ये है थोड़ा सा वो चीज़ मेरा, हाँ सॉरी पीछे चला गया वो।
तो जो रिस्क इन्वॉल्व है उस वजह से यहाँ पे आरबीआई ने एक बहुत स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट दिया है और वो ये दिया है कि cryptocurrency ज़्यादा क्लियर Danger. आरबीआई के हमेशा से ही नेगेटिव स्टेटमेंट आए हैं। मैंने आज तक जब से मैं crypto में हूँ मैंने कोई भी आरबीआई का कोई पॉजिटिव स्टेटमेंट नहीं देखा है। खैर उनका अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, जो भी है उसके अकॉर्डिंग उनका बोलना है कि भाई क्लियर Danger में है। और इसी के साथ इन्होंने बोला है कि जो साइबर रिस्क भी हैं वो इसकी जगह, इसकी वजह से यानी कि cryptocurrency की वजह से बढ़ रहे हैं और उन सबको स्पेशल अटेंशन में हमें देने की ज़रूरत है जिससे कि ये सारी की सारी चीज़ें ना हो पाए। तो आरबीआई ने हमेशा की तरह अपना जो यहाँ पे सोचना है, जो अपना रोल है, वो cryptocurrency के लिए फिर से क्लियर किया है कि भाई हमारे अकॉर्डिंग फालतू की चीज़ है, इन्वेस्ट यहाँ पे नहीं करना चाहिए, Danger है। और <coughs> और उसी के साथ साथ साइबर रिस्क भी जो है वहाँ पे इन सब चीज़ों पे बढ़ रहे हैं, जैसे पुराने स्टेटमेंट है वैसे ही है। पर यहाँ से एक चीज़ क्लियर है कि अगर आरबीआई को ये मिल गया, I am sure ऐसा नहीं होने वाला है, खैर इंडिया में cryptocurrency बैन नहीं होगा, पर हालात इसी तरीके के हैं। पहले तीस परसेंट का टैक्स, उसके तीस परसेंट के टैक्स के बाद यहाँ पे टीडीएस के बारे में बात हुई, जीएसटी के बारे में अभी तो कोई अपडेट नहीं है, वो और अच्छी चीज़ है। अदरवाइज तीस परसेंट के जीएसटी के बारे में बात हो रही थी, वो नहीं है। पर हालात जो है वो कुल मिला के इसी तरीके से हैं जो फिलहाल यहाँ पे चल रहे हैं। रिसेंटली मैंने एक आर्टिकल भी पढ़ा था, जिस आर्टिकल में ये लिखा था, मैं देखूंगा अगर आर्टिकल मुझे मिलता है तो। उस आर्टिकल के अकॉर्डिंग पिछले कुछ टाइम में जो इंडियंस थे वो ज़्यादातर यूएस मूव करते थे। मैं बात करता हूँ यहाँ पे जो टेक्नोलॉजी ड्रिवन थे वो यूएस की जगह पे जो है दुबई के एरिया में या यूएई में वहाँ पे ज़्यादा मूव करते हैं। और उसका सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट रीज़न यही है कि जो जिस तरीके से इंडिया में cryptocurrencies को गवर्नमेंट जो है यहाँ पे ले रही है, क्योंकि गवर्नमेंट भी जिस तरीके से चीज़ें ला रही है वो क्लियर है कहीं ना कहीं कि वो बैन नहीं कर सकते इस चीज़ को। तो बैन नहीं करना कोई बात नहीं, पर हालात इसी तरीके के क्रिएट कर दो कि लोगों के लिए जो है वो सारी की सारी चीज़ें बैन। जब उम्मीद बस इस चीज़ की है कि एक टाइम बाद ये जो सारी की सारी चीज़ें हैं ये एटलीस्ट सॉर्ट होंगी इंडिया के अंदर भी। और एक साल पहले तक जैसे माहौल था, एक बार एक चीज़ और भी यहाँ पे प्रॉब्लमेटिक है कि मार्केट पूरे का पूरा इतने ज़्यादा डाउन में, उन्नीस हज़ार अट्ठारह हज़ार पे बीटीसी, और उस बीच में इस तरीके का स्टेटमेंट अगर आता है तो वो ऑब्वियस सी बात है नेगेटिव इम्पैक्ट कहीं ना कहीं करेगा। पर हाँ, एक चीज़ और मैं क्लियर करना चाहूँगा, ये चीज़ मैंने बहुत बार बोली है, कई लोग ऐसे हैं जो बोलते हैं कि नहीं ऐसा नहीं है कि इंडिया में जो चीज़ें हो रही हैं उसका ग्लोबल मार्केट पे या उसका cryptocurrency इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है। इंडिया इतना बड़ा इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट नहीं है इंडिया का कि crypto डाउन हो जाए उससे। हाँ, नंबर ऑफ यूजर अगर आप बोलेंगे है, पर इंडिया में इतना बड़ा बड़ा अमाउंट इन्वेस्ट नहीं है कि कुछ उथल पुथल हो जाए यहाँ पे। बीटीसी जब दस पंद्रह हज़ार का बिकता है तो उसमें एक दो परसेंट का इफेक्ट पड़ता है। आप समझिए कि इतना पब्लिक इंडिया में नहीं है जिन्होंने इतने बड़ी क्वांटिटी में बाय करा है। I am sure क्या करा होगा, पर मास ऑडियंस वो नहीं है। मास ऑडियंस जो है वो छोटे लेवल पे है। हाँ, बड़े लेवल पे होती तो इंडिया से डेफिनेटली हमें इंपैक्ट देखने को मिलता। अब आने वाले टाइम में उम्मीद है कि जिस तरीके से ये चीज़ें हो रही हैं वो सॉर्ट होंगी, और अगर सॉर्ट नहीं होंगी तो इसी तरीके से जो टैलेंट है इंडिया का वो हमें बाहर मूव होता हुआ है तो दिखाई आने वाले टाइम में और ज़्यादा दे सकता है। टीडीएस कल से स्टार्ट होगा, तो कई ध्यान रखिएगा इस पर कि आपका अगर एक्सचेंज थोड़े टाइम के लिए बंद हो जाता है तो पैनिक उस पर मत करिएगा। I am sure वो मेंटेनेंस मोड में होंगे, इसलिए सारी की सारी चीज़ें हो सकती हैं। आपका क्या ओपिनियन है आरपीआई RBI के स्टेटमेंट के बारे में जो cryptocurrency को लेके बोला गया है, ज़रूर एक बार बताइएगा। और ये डॉक्यूमेंट का लिंक भी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। 158 पेज का है, वैसे पढ़ना चाहें तो आप आगे जाके भी इसको पढ़ना चाहें तो आप पढ़ सकते हैं। तो देखा इस अभी तक का अपडेट, और वीडियो फ्रेंड पसंद आया इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं, फर्स्ट टाइम मेरा वीडियो देख रहे हैं, ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और कुछ लोगों का कमेंट अगर ये आएगा कि यार आपकी क्या हो गया मार्केट डाउन की वजह से, इन चीज़ों की वजह से आपकी वॉल्यूम में ये है, तो यार थोड़ा गला ख़राब है फिर से, उस वजह से वो एनर्जी से मैं बात नहीं करता हूँ, खाली ये है मार्केट डाउन का या RBI के स्टेटमेंट का खैर मेरी एनर्जी में कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, हम लंबे रन के लिए हैं, तो इस तरीके की चीज़ें जो है चलती रहती है। Thank you friends.